जैविक खेती खेती का अगला लाभ यह है कि जो हमारे पर्यावरण में विविधता है, जीवों की विविधता है, इसको भी बढ़ाती है, क्योंकि इसमें फसल चक्रों को अपनाने पर ध्यान दिया जाता है। तो अगर ज़मीन के ऊपर विविधता बढ़ती है तो ज़मीन के अंदर भी हमारे जो जीव हैं, जो लाभकारी जीव हैं, उनकी विविधता बढ़ती है। एक अन्य जो महत्वपूर्ण लाभ है जैविक खेती का वो ये है कि जो हमारा खाद्य पदार्थ जैविक विधि से हम उत्पादित करते हैं उसकी गुणवत्ता सर्वथा जो हमारा परंपरागत या वर्तमान विधि, रासायनिक विधि से प्राप्त उत्पाद है उसकी तुलना में अच्छी होती है। अनुसंधानों द्वारा पता लगा है कि जैविक उत्पादों में जो शुष्क पदार्थ है उसकी मात्रा अधिक होती है और साथ ही जो मिनरल्स और खनिज लवण है उनकी मात्रा अच्छी पाई जाती है और जो टेस्ट है, जो स्वाद है खाने का, वो भी अच्छा होता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो हमारे पशुधन से प्राप्त उत्पाद हैं, चाहे मीट हो, चाहे दूध हो या अन्य उत्पाद हो, उनमें जो असंतृप्त वसीय अम्ल है जो हमारे स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होते हैं, उनका अनुपात संतृप्त वसीय अम्ल जो सैचुरेटेड फैटी एसिड होते हैं उनकी तुलना में अधिक पाया जाता है, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए लाभकारी है। एक महत्वपूर्ण लाभ यह है कि जैसे हमारे पालक है या कुछ अन्य पत्तेदार सब्जियां हैं, उनमें नाइट्रेट की मात्रा लगभग 50% कम पाई जाती है, यानी स्वास्थ्य के लिए लाभकारी है। और सबसे महत्वपूर्ण लाभ यह है कि जो हमारे पीड़कनाशी हैं, जो रसायन हैं, वो जैविक पदार्थ में नहीं पाए जाते, तो मानव का स्वास्थ्य जो इन खाद्यान्न पदार्थों का प्रयोग करते हैं अच्छा रहता है। जैविक खेती के चार मुख्य बिंदु हैं जो हमें समझने हैं। एक तो यह है कि उत्पादन हम किस प्रकार से करें, क्या मानक होने चाहिए, और दूसरा उसका हम प्रमाणीकरण कैसे कराएं अपने जो जैविक खेती है, और तीसरे इसमें जो हमारा प्रसंस्करण है, जो किसान भाई प्रसंस अपने खाद्य पदार्थों का प्रसंस्करण या प्रोसेसिंग करना चाहते हैं वो किस प्रकार हो, और फिर उसकी आप अंत में मार्केटिंग या विपणन कैसे करें। तो सबसे पहले उत्पादन की बात करते हैं। उत्पादन में तीन मुख्य बिंदु हैं। एक तो हमें फसल चक्र अपनाना है। जैविक खेती में फसल चक्रों का विशेष महत्व है, खास करके पोषक तत्व प्रबंधन और बीमारी नियंत्रण में। दूसरा जो हमारी जैविक खेती है इसमें कीड़े मकोड़ों का और बीमारियों का प्रबंधन किस प्रकार से किया जाए, इसके लिए महत्वपूर्ण है कि हमें फसल चक्र अपनाने हैं और इसमें जो हमारे जीव हैं जो नुकसान करते हैं हमारी फसलों को, उनके नियंत्रण के लिए हम एनपीवी का प्रयोग कर सकते हैं। बीटी, बीटी जो बैक्टीरिया होता है उसका सीधे छिड़काव कर सकते हैं। साथ ही नीम का तेल है, अन्य वानस्पतिक तेल हमारे पास उपलब्ध हैं, बाज़ार में उपलब्ध हैं, उनका प्रयोग करके हम कीट और बीमारी का नियंत्रण कर सकते हैं। जैविक खेती में पोषक तत्व प्रबंधन भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसके लिए सबसे पहले हमें ये करना है कि मिट्टी का जो कटाव है उसको रोकना है, और दूसरे जो पोषक तत्व मृदा के अंदर हमारे उपलब्ध हैं उनकी उपलब्धता को बढ़ाना है और उनका नुकसान होने से रोकना है। साथ ही जैसा हम जानते हैं कि इसमें कृत्रिम उर्वरकों का, जैसे यूरिया, डीएपी या अन्य उर्वरक हैं, उनका प्रयोग हमको नहीं करना है। मृदा का पीएच में सुधार लाना है। पीएच में सुधार लाने के लिए इसमें चूने का प्रयोग किया जा सकता है, अगर सर्टिफिकेशन एजेंसी उसमें इसकी इजाज़त देती है। इसके अलावा हम उसमें जो गोबर की खाद है, जो कंपोस्ट खाद है, हरी खाद है, वर्मी कंपोस्ट है, अन्य प्रकार की जैविक खाद हैं, उनका प्रयोग कर सकते हैं। कुछ रॉक्स मिन रॉक मिनरल्स आते हैं, रॉक मिनरल्स का भी हम सीधे सीधे प्रयोग जैविक खेती में कर सकते हैं। और इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण है जैव उर्वरक। कुछ जैव उर्वरक भी हमारे आते हैं जो अधिकतर फसलों के लिए उपलब्ध हैं, उनका प्रयोग करके भी हम पोषक तत्व प्रबंधन कर सकते हैं।